हलो किसान भाइयों नमस्कार मैं प्रसोत्ता मर्मा एक बार फिर से आप लोगों का अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं तो किसान भाइयों सबसे पहले आप लोग बताईए कि आप लोग कैसे हैं क्योंकि बहुत दिनों बात आप लोगों से बात हो रही है जैसा कि मैंने आप लोगों से पिछले वीडियो में बताया था जो कि लगभग 2-3 महीने पहले बना था उसमें मैंने आप लोगों से कहा था कि जुलाई से मेरा जो नया केले का प्लांट लगेगा उसके बारे में मैं आप लोगों को रिगुलर पूरी जानकारी लेता रहूंगा जिस दिन से लगाना स्टार्ट करूंगा उस दिन से आखरी तक तो दोस्तों आज मैं आ गया हूं केले की नर्थरी को जहां पर केले का पौधा तयार किया जाता है तो कैसे पौधा तयार किया कर दोतोे द्लाव है आप लोग लोग को उसके बारे में दिखाते हैं क्होंसा मैं पर लेकर गर जा रहा और そして लोगोबर लेना है वो मुझे बात कर सकते हैं उनको भी मैं पर दिलन कर दोता हूं यह तो चलिए आप आप लोगों को सबसे पहले दिखाते हैं जो पौधा मैं लेने वाला हूं दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यह पौधा मैं लेकर जाओंगा आपने घर तो जैसा कि आप लोगों को एक पौधा दिखाता हूं यह देखिए दोस्तों कुछ इस तरीके का पौधा निकलता है देखें काफी सारी जड़े हैं इसमें कोको पिट में तयार किया हुआ पौधा है और अच्छी क्वालिटी इसकी यह होती है पौधे की की उपर से आप नीचे तक सारी पतियां देख सकते हैं सुरुवास से आख पर जो पौधा आता है नेट पौट में एक बड़ी सीट्रे होती है लगभग सव खांचा के ऊपर उसमें खांचे होते हैं एक दाम छोटा-छोटा पौधा होता है जो लाइब से निकलने के बाद नेट पौट में तयार किया जाता है वह यह लोग ला करके इस तरीके का जब ज्यादा टमप्रेचर होता है तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके के जो आपको पाइप दिख रहे हैं आप देख सकते हैं यह जो पाइप लगे हुए हैं इन पाइप पे यह जो नेट दूसरा वाला लगा हुआ है इसको डाल देते हैं ज्यादा टमप्रेचर होत जलका एस्प्रे करना है पानी का एस्प्रे करना उसके लिए यहां पर फागर लगाए गए और उपर से जो पाइप है वह लगी हुई है उससे इसको टंप्रेचर मेंटेन किया जाता है दोस्तों तो आप लोगों को मैंने यह सब दिखा दिया तो आगे अपना खेत कैसे तया लोगों को रिगुलर मिलता रहे गा तो जो लोग अपकी बार केला की खेती नए से करना चाहते हैं सुर्वास्यान तक अच्छे से करना चाहते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि उन लोगों को सारे वीडियो एटूजट मिलते रहें आप लोगों कुछ सारी जानकारी सीधे खेत से मिलेगी और एकदम सही जानकारी मिलेगी उसमें कोई जो अनुभव है मेरा वही मैं आप लोगों को बताता रहूंगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्त्या झाल